दोस्तों, अगर आप सभी अभी फ्री फायर में अपने फेसबुक आईडी से लॉगिन कर रहे हो तो आप सभी के सामने बहुत बड़ा प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप सभी देखो, मैं आपके सामने लॉगिन कर रहा हूँ तो यहाँ पर देखो क्या लिख रहा है, app not setup, this app is development mode, क्या लिख रहा है पता नहीं। तो किस तरीके से आप सभी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो और अपने फेसबुक आईडी को लॉगिन कर सकते हो। यहाँ पर आप लोग देखो, मेरा आईडी लॉगिन नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हो मेरा आईडी जो है लॉगिन नहीं हो रहा है फेसबुक के अंदर में। तो किस तरीके से आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, इस वीडियो में मैं थोड़ा जल्दी जल्दी आपको बता रहा हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा वीडियोस बन रही है तो फिर रैंक में नहीं आएगा वीडियो, तो that's why. तो सॉरी दोस्तों, यहाँ पे फ़ोन आ गया था। तो यहाँ पर अभी हमको क्या करना है, सिंपली से फ्री फायर को बैक कर लेना है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। सॉल्व करने के लिए यहाँ पे बैक करके वहाँ पे सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे अब मैं आपको कुछ भी बताऊँ उससे पहले आपको एक चीज़ जान लेना है कि जो ये प्रॉब्लम आ क्यों रहा है। तो इसका एक रीज़न हो सकता है, ये मतलब हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ मैं, बट ये रीज़न हो सकता है कि अभी एडवांस सर्वर आया है और वो भी बहुत लोगों में डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो इस वजह से ये प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। तो बाकी कोई और भी रीज़न हो सकता है। तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे इसको सॉल्व करने के लिए सेटिंग में आके यहाँ पे आपको डीएनएस को सर्च कर लेना है। प्राइवेट डीएनएस सर्च करोगे, यहाँ पर सर्च करके यहाँ पे प्राइवेट डीएनएस पे आपको क्लिक कर देना। उसके बाद यहाँ पर आपको प्राइवेट डीएनएस होस्ट प्रोवाइडर पे क्लिक करके यहाँ पे आपको जो लिखा हुआ है मेरा, इसी पे क्लिक, यही आपको डाल देना है, ठीक है। मेरा पहले से डाला हुआ है तो आपको ये डाल के यहाँ से सेव पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको लॉगिन करके देखना है, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको then क्या करना होगा, आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, आपको अपने यहाँ पर से गूगल में आ जाना है। गूगल में जैसे ही आ जाओ तो यहाँ पर आप सभी को क्या करना होगा, यहाँ पर आपको सर्च कर लेना F F zero seven gamer. जैसे आप सभी सर्च कर लोगे, ये सर्च करके F F zero seven gamer dot in आपको सर्च कर लेना है। जैसे कर लोगे उसके बाद यहाँ पे आपको सर्च पे क्लिक करना है। जैसे सर्च करोगे तो सर्च करने के बाद यहाँ पर आपका लॉगिन होने ये एक वेबसाइट खुलेगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले वाले पे क्लिक करना है। जैसे ही सबसे पहले वाले पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पे आपको नीचे नीचे आना है और यहाँ पे आपको एक डाउनलोड नाउ का ऑप्शन दिखेगा। आपको इस पर क्लिक करके इस वीपीएन को डाउनलोड करके ओपन कर लेना है। जैसे ही आप सभी ओपन कर लेते हो तो यहाँ पे आपको सिंगापुर को सिलेक्ट करके यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपका वीपीएन सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको अपना फ्री फायर लॉगिन करके देखना है, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो वेट कर लेना। मैं बहुत ज़्यादा फास्ट बोल बोल रहा हूँ, आप सभी समझो यार कि क्योंकि बहुत ज़्यादा वीडियोस बन रही है तो फिर रैंक में नहीं जाएगा इस वजह से। तो यहाँ पर आपको ये करके देखना आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। नहीं होता है तो वेट कर लो, एक दो घंटे में ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो that is my full video. तो इसमें यही बताना था। तो चलिए मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care दोस्तों।